हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं MM BALDODIA अभिव्यक्ति के माध्यम से आपसे मुखातिब हो रहा हूं। नीट यूजी 2022 के ऑल इंडिया कोटे सेकंड राउंड काउंसलिंग का प्रोविजनल रिजल्ट जारी हो चुका है। इस बार कट ऑफ थोड़ा सा ऊपर गया है, जो एक्सपेक्टेड था उससे ऊपर रहा। सबसे पहली बात, क्यों कट ऑफ ऊपर रहा और आगे Last Round तक किस Closing Rank तक आपको कॉलेज मिलने की संभावना है, इस पे मैं बात करूंगा बहुत ऑथेंटिकेशन के साथ, ऑथेंटिक डेटाज के साथ, जैसा हम हमेशा से आप तक सही इंफॉर्मेशन, सही जानकारियां पहुंचाते आए हैं। बहुत सारे बच्चे निराश हैं, कई सारे बच्चों की चिंताएं बढ़ गई है। आपकी सारी चिंताओं का समाधान ऑथेंटिक डेटाज के साथ कुछ एनालिसिस के थ्रू मैं आप तक पहुंचाऊंगा। और अगली महत्वपूर्ण बात यह है बच्चों कि क्या ये ऑल इंडिया कोटे की सेकंड राउंड की काउंसलिंग में आपको कॉलेज अलॉट हुआ है तो इस कॉलेज में आप जाएं, इसको ज्वाइन करें, या फिर मॉपअप राउंड के लिए आप रिस्क ले लें। और तीसरा जो बड़ा सवाल है वो सवाल ये है कि अंतिम दौर तक, फाइनल राउंड्स जो होंगे उन राउंड्स तक ऑल इंडिया कोटे की काउंसलिंग के थ्रू या फिर स्टेट के थ्रू कहां तक कॉलेज मिलने की आपको पॉसिबिलिटी है। तो आइए इस वीडियो में बात करते हैं ऑल इंडिया कोटे की सेकंड राउंड की काउंसलिंग की प्रोविजनल रिजल्ट के बाद अब आपके लिए बेहतरीन स्टेप्स क्या हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस आपके जो वीडियोज के कमेंट में आते हैं, उसके बजाय आप वीडियो को पूरा सुनेंगे तो सारे क्वेश्चंस के आंसर्स आपको मिल पाएंगे, समाधान आपको मिल पाएगा। आइए कल के रिजल्ट के साथ एक एनालिटिक व्यू जो है वो इसका देख लेते हैं। हाँ जी स्टूडेंट्स, ये ऑल इंडिया कोटे की सेकंड राउंड की जो काउंसलिंग प्रोसेस हुई, सेकंड राउंड का रिजल्ट देखिए आपके सामने है, all India quota round second. ये राउंड फर्स्ट का रिजल्ट मैंने यहाँ मेंशन कर रखा है, दोनों का कंपैरिजन भी हम करेंगे और इस संभावनाओं पे सबसे पहले बात करेंगे कि आने वाले टाइम में कहां तक आपको कॉलेज मिल सकता है। देखिए यहाँ ऑल इंडिया कोटे की फर्स्ट राउंड की जो काउंसलिंग हुई थी उसमें जनरल कैटेगरी का कट ऑफ 17,401 था और अब ये 20,004 पे आ गया है। मतलब अगर आप देखें तो 3,000 से कम का डिफरेंस इसमें आया है। मैं आपको याद दिला दूं, पिछले साल जब ऑल इंडिया कोटे की काउंसलिंग प्रोसेस हुई थी तो उस ऑल इंडिया कोटे की काउंसलिंग प्रोसेस में 17,600 पे करीब करीब जो सेकंड राउंड था, मैं अब 2021 में आ जाता हूं, 2021 का जो राउंड सेकंड था उस राउंड सेकंड में बच्चों ये जो जनरल का कट ऑफ है ये 17,600 पे करीब क्लोज हो गया था, 17,600 पे क्लोज हो गया था। और फर्स्ट राउंड में ये था 14,000 पे, तो 3,000 का करीब करीब डिफरेंस था। डिफरेंस अभी भी उतना ही है, लेकिन आप ये देखेंगे कि यही जो है वो 17,600 से ये जो आंकड़ा है बच्चों, ये बाद में जाते जाते जो है वो 21,000 के आसपास चला गया था। मतलब मॉपअप राउंड के बाद 21,000 तक जो है वो सीटें अलॉट हुई थी। मॉपअप राउंड में जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, ओबीसी हैं, उनको 21,000 के आसपास सीट अलॉट हुई थी। बिल्कुल परफेक्ट डेटा भी हम डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन हम प्रिडिक्शन जो है वो इसके बेसिस पे भी बना सकते हैं। ये इट विल बी अप्रोप्राइट और नियर बाई अप्रोप्राइट। तो देखिए 20,004 पे अभी कॉलेज मिला, ईडब्ल्यूएस के बच्चे को 21,553 पे मिला, उनहत्तर पे मिला ओबीसी के बच्चे को, एक लाख तीन हजार सात सौ छिहत्तर और एसटी के बच्चे को मिला एक इकतीस। ये डेटा एग्जैक्टली सेम आ रहे हैं। आप मेरा पिछला वीडियोस देख, पिछले वीडियोस देखिएगा, इसमें मैंने 103 से 105 मेंशन किया था और इसमें मैंने 130 से 135 मेंशन किया था, वो ठीक उसी तरीके से मिल रहा है। यहाँ हम 22,000 तक एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन 22,000 के बजाय ये आप देखेंगे 22 से 23 के बजाय साढ़े इक्कीस हजार पे ये क्लोज हो गया और ये जो है वो बीस हजार तीन सौ उनहत्तर पे क्लोज हो गया है। 601 नंबर पे बच्चों क्लोज हुआ है, 602 नंबर पे जनरल के लिए और पाँच सौ अट्ठानवे नंबर ईडब्ल्यूएस के बच्चे के लिए ये क्लोज हो गया है। अब मैं आपको बता दूं कि 2021 में राउंड सेकंड में 17,600 पे क्लोज हुआ था, फर्स्ट में 14,000 के आसपास था, 3,000 का डिफरेंस, और राउंड जो मॉपअप था उसमें 21,000 के आसपास ये आ गया था। तो अब यहां से भी आप देखेंगे तो ये पैंतीस सौ, छत्तीस सौ का जो 3500 के आसपास, मतलब साढ़े तीन हजार, चार हजार के आसपास ये डिफरेंसेस थे, राउंड फर्स्ट, राउंड सेकंड और मॉपअप। अब इस बार भी डेफिनेटली इतना डिफरेंस रहेगा। बहुत सारे बच्चों के सवाल हैं, डरे हुए हैं कि क्या सर वास्तव में इतना डिफरेंस रहेगा। मैं अभी भी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आपको ये कह रहा हूं कि ये डिफरेंस रहेगा और मुझे ये लगता है कि 24 के मॉपअप राउंड में 24,000 तक डेफिनेटली आपकी सीट जो है वो क्लियर हो जाएगी। अब मॉपअप राउंड में 24,000 तक क्लियर हो जाएगी तो आपका सवाल ये हो सकता है कि सर आप ये जब कह रहे हैं तो ये ऑथेंटिकेशन मान लेते हैं, बट अभी जो है वो कट ऑफ ऊपर रहने का क्या रीजन है? देखो कट ऑफ ऊपर रहने का कारण बच्चों ये है कि ये 20,004 पे ही खत्म हो गया, 21,553 पे हो गया, ये 20,369 पे हो गया, और हम प्रेडिक्ट कर रहे थे 1,000 2,000 इनसे ऊपर। जैसे इसको तो हम 20-21,000 ही प्रेडिक्ट कर रहे थे, इसको हम प्रेडिक्ट कर रहे थे इक्कीस बाईस हजार, इसको सॉरी ये ईडब्ल्यूएस है, इसको 23,000 तक हम प्रेडिक्ट कर रहे थे, और इसको हम प्रेडिक्ट कर रहे थे ओबीसी जो है इसको 22,000 तक। तो ये ऊपर क्यों रहा, ये यहां तक ही क्यों क्लियर हो पाया? इसका कारण है बच्चों ने सीटें Block कर रखी हैं। सीट ब्लॉकेज के कारण ऑल इंडिया कोटे की सेकंड राउंड का जो कट ऑफ है वो बच्चों ऊपर रहा है। आपको ऑल इंडिया कोटे के सेकंड राउंड की काउंसलिंग में सीट मिली, उधर इससे पहले आपने स्टेट की फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग करवा ली है तो वहां भी सीट आप ले बैठे हैं, यहां भी सीट आपने ले रखी है। लेकिन आप मान के चलिए जिनके ठीक ठीक मार्क्स होते हैं वो करीब करीब अपने स्टेट को ही प्रेफर करते हैं, और जैसे ही आपको मॉपअप राउंड का सीट मैट्रिक्स देखने को मिलेगा तो आपकी उम्मीद डेफिनेटली जाग जाएगी और आपको भी ये लगेगा बहुत परफेक्टली कि ये जो है वो 24,000 तक क्लियर हो सकता है। तो इस वीडियो में तीन बातों का समाधान, तीन बातों का सॉल्यूशन करने की बात मैंने आपसे कही थी। सबसे पहली बात, ये कट ऑफ ऊपर क्यों रही? बच्चों ने सीट Block कर रखी है। याद रखिए ऑल इंडिया कोटे की सेकंड राउंड की काउंसलिंग से बच्चे जो हैं वो सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने और आगे मॉपअप में जाने के बजाय वो अपने स्टेट में सीटें ले लेंगे, तो यहां से सीटें काफी खाली होने वाली हैं। और ये भी मैं आपको बता दूं, सेकंड राउंड में सीटें बासठ सौ पैंसठ सौ के आसपास आई थी, तो मुझे लगता है कि अभी भी तीन साढ़े तीन हजार सीटें बहुत आराम से मॉपअप राउंड में आएंगी, जबकि पिछले साल मॉपअप राउंड में सीटें काफी कम आई थी बच्चों। दूसरी बात मैंने आपसे कही थी यहाँ कि आपको कहां तक कॉलेज ये मिल जाएगा, ये आपका कंफ्यूजन जो है मैंने दूर कर दिया है। आप 24,000 तक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो है वो ऑप्ट कर पाएंगे। लेकिन इस केस में, इस सूरत में आप जब काउंसलिंग करवा रहे हैं तो आप सारे government medical college option fill करें। हाँ, ये नहीं सोचें कि अब आपके चॉइस का कॉलेज जो है वो ही आपको मिल पाए। जैसा भी गवर्नमेंट कॉलेज मिले आपको एमबीबीएस के लिए जाना चाहिए। मेरी सलाह आपको यही है, क्योंकि एमबीबीएस किसी भी डिग्री कॉलेज से आप कर लीजिए, मेडिकल कॉलेज से करने के बाद पीजी अच्छी जगह से करिए आप। खैर बहुत स्ट्रगल है इस फील्ड में भी, लेकिन जो व्यक्ति पोटेंशियल रखता है, जिस इंसान में दमखम होता है, वो अपने आप को कहीं भी साबित कर देता है। तो आप एमबीबीएस में एडमिशन करवा लीजिए। दूसरी बड़ी बात जो यहाँ हम डिस्कस कर रहे थे कि अब बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको ऑल इंडिया कोटे के सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो गई है, ठीक है। तो बच्चों ऑल इंडिया कोटे के सेकंड राउंड में अगर सीट आपको अलॉट होगी तो अब आपकी दुविधा ये है कि राउंड सेकंड में जो सीट अलॉट हुई है उस राउंड सेकंड की सीट को आप ज्वाइन करें या फिर जो है वो आप स्टेट के सेकंड राउंड का वेट करें। देखिए स्टेट के सेकंड राउंड में जाने का बहुत सारे लोगों का कारण तो ये है, स्पेशली गर्ल्स कैंडिडेट का और जो रिजर्व कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस के जो स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि राजस्थान जैसे स्टेट्स में फीस नहीं लग रही है, ठीक है, एकेडमिक फीस वहाँ जीरो है, तो वो एक बड़ा कारण है, तो सीटें वहाँ कम खाली रही हैं। तो स्टेट में मुझे लगता है कि आप अगर ज़्यादा अच्छा कोई एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा अच्छी संभावना है। आपको ऑल इंडिया कोटे की सेकंड राउंड के काउंसलिंग में जो सीट अलॉट हुई है वो ज्वाइन कर लेनी चाहिए। और हाँ, अगर आप ये जोखिम उठाने के लिए तैयार हैं कि गवर्नमेंट सीट मिल जाएगी स्टेट में, अब चाहे वो कैसे ही मिले लेकिन स्टेट में मिल जाएगी, तो फिर डेफिनेटली आप स्टेट के सेकंड राउंड की काउंसलिंग में जा सकते हैं। बशर्ते आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी रैंक जो है वो यहाँ लाई कर रही है। और लास्ट सबसे काम की बात मैं आपको बता दूं, ऑल इंडिया कोटे की सेकंड राउंड की काउंसलिंग में अगर आप अपग्रेडेशन से आए हैं, कॉलेज अपग्रेड नहीं हुआ है, तो पहला ही कॉलेज आपको ज्वाइन करना पड़ेगा। और अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तो आप काउंसलिंग से बाहर हो जाएंगे। अपने आप को धैर्यवान रखते हुए बिल्कुल पेशेंस के साथ काम करिए, लास्ट तक इस काउंसलिंग को ऑब्जर्व करिए और उसमें टिके रहिए, सफलता आपको मिलेगी, कॉलेज आपको जरूर मिल जाएगा। मेरी ढेरों शुभकामनाएं आपके साथ हैं। वो बच्चे जिनकी रैंक 24-25 हज़ार तक है, निराश नहीं हो, अंतिम समय तक लड़ते रहें, डेफिनेटली आपको कॉलेज मिलेगा। Enjoy your life, be safe, thank you.